Hello, good afternoon all of you and you all are welcome to our channel Unacademy. Unacademy पर आप सभी का एक बार बहुत बहुत फिर से स्वागत है। और सुबह की तरह प्लीज़ लाइव आइए, ताकि सुबह जैसे हमने अच्छे से पढ़ा, बहुत सारे बच्चे थे आज मॉर्निंग में, बहुत अच्छा लगा पढ़ा के। तो ऐसे ही अभी मैं चाहती हूँ कि आप लोग ढेर सारे बच्चे आ जाओ लाइव, और जो अभी मुझे लाइव देख पा रहे हैं वो एक बार मैसेज करके बताएं <clears throat> कि सब उनको क्लियर दिख रहा है। पूजा मिश्रा आ चुके हैं, गुड आफ्टरनून बेटा। तो लाइव आ जाओ एक बार सारे, उसके पहले छोटा सा इंट्रो लेंगे करेंगे, उसके बाद जो है अपना सेशन शुरू करेंगे, ठीक है। So let's crack NTA UGC NET with India's largest learning platform that is Unacademy. तो Unacademy पूरे भारत का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म बन चुका है और यहाँ पर आप लोग मेरे साथ तैयारी कर रहे हैं history सब्जेक्ट की अभी, ठीक है। एक बार लाइव आ जाए सारे, सबको मैं दिख रही हूँ प्रॉपरली, सबको दिख रही हूँ, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही, सब क्लियर दिख रहा है, पीपीटी ब्लर तो नहीं दिख रही? So let's crack NTA UGC NET. NTA का फुल फॉर्म होता है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, तो फुल फॉर्म भी याद रखना आप लोग, रोज ही बता देती हूँ इसीलिए मैं। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी होती है, ugc होती है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, और नेट होता है आपका नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट। तो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो आपका कंडक्ट कराता है एग्जाम, उसमें आप लोग दो पेपर देते हो। फर्स्ट पेपर सबके लिए कॉमन होता है, सेकेंड पेपर आपका है अभी जो history पढ़ा रहे हैं, जैसे आपने पीजी history से किया है तो आप लोग नेट history से ही दोगे, राइट। तो जिससे पीजी किए होते हैं आपको पता ही है, उसी से हमें ugc देना पड़ता है नेट। तो उसके में आप jrf के लिए मेरिट हाई जाती है, तो जहां तक हो आप लोग jrf में सिलेक्शन लेने की कोशिश करना। जूनियर रिसर्च फेलोशिप, उसमें आपको स्कॉलरशिप भी अच्छी मिलती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग मेरिट अपनी ऊपर रखना, ठीक है। नेक्स्ट है कि what you will get on this platform, आपको ये प्लेटफॉर्म क्या प्रोवाइड करता है कि आप लोग इसको ज्वाइन करें। तो you are getting daily live classes like, और रिकॉर्डेड वीडियो तो बहुत सारी हमें मिल ही जाती हैं, यूट्यूब पर सर्च करेंगे हर एक टॉपिक से रिलेटेड मिल जाता है। बट इसमें क्या होता है, you can chat with educators, आप चैट करते हो, अपनी प्रॉब्लम डिस्कस करते हो, जिस भी पोर्शन में आपको प्रॉब्लम आ रही है उससे उस पर बात कर सकते हो, सिलेबस से रिगार्डिंग, एग्जाम से रिगार्डिंग, जिससे भी आप चाहे हमसे डायरेक्टली बात कर सकते हो, चैट कर सकते हो, यही फायदे होते हैं। स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज है, लाइक NTA ugc net में कैसे आपको तैयारी करवाना है वो पूरा कोर्स हम आपको स्ट्रक्चर करके देते हैं। लाइव टेस्ट क्विजेज है, लाइव टेस्ट क्विजेज में सबसे ज़्यादा मज़ा इसलिए आता है, मुझे भी बड़ा इंटरेस्ट के साथ क्विजेस कराती हूँ, जब मुझे फील होता है कि बच्चे देखो मैं कहाँ तक पहुँचे हैं, उनका मूल्यांकन। जैसे मैंने टीचिंग एप्टीट्यूड में एक बताया था कि फॉर्मेटिव एवोल्यूशन होता है कि डेली वाइज जो हम लोग आप लोगों का मूल्यांकन करते हैं डेली डेली, तो वो हमारा होता है कि उससे हमें पता चलता है कि आप लोग अपने फाइनल एग्जाम के लिए तैयार हो या नहीं, और कहाँ नहीं तैयार हो उसके लिए फिर से तैयार करते हैं, रिवीजन टेस्ट कराते हैं। तो ये होता है लाइव टेस्ट क्विजेस जो मैं अक्सर कराती हूँ। अनलिमिटेड एक्सेस है, एक बार इसका सब्सक्रिप्शन आप लोग ले लेते हो, आप लोग अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है। तो कौन कौन आ चुके हो भाई, मैसेज करो तभी तो पता चलेगा। चलिए, पूजा, सुप्रिया, केशवी, नीफ्स, निकिता और पूजा मिश्रा, ये सारे आ चुके हैं। और जो भी बच्चे आना अभी बाकी हैं, आ जाओ बेटा जल्दी जल्दी, फिर सेशन को शुरू करते हैं। तो कल हमने Alauddin Khilji पढ़ा था। अच्छा, आप लोगों को सब्सक्रिप्शन लेना है तो इसकी फीस और भी कम हुई है, मैं आपको फीस कितनी कम हुई है कल बता दूंगी। और ये कोड है, इस कोड को यूज करेंगे आपको तो 10% डिस्काउंट भी मिलेगा। तो इससे क्या होगा, आप लोगों को सारी रिकॉर्डेड वीडियोस और लाइव वीडियोस फ्री, जब एक बार सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं तो अनलिमिटेड एक्सेस में मिल जाता है। किसी भी टीचर की रिकॉर्डेड वीडियोस और आप देखना चाहें, लाइव क्लासेस देखना चाहें, आप लोग देख सकते हो। तो उसके लिए कोड यूज करना, आपको 10% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। पूजा मिश्रा कह रही है jrf के लिए एज क्या है? 28 है बेटा, I think अभी शायद बढ़ी है, 28 ही है अभी तो jrf के लिए जो मुझे पता है 28 या 30 है। तो एक बार मैं नोटिफिकेशन और चेक कर लेती हूँ कि कुछ बदला तो नहीं है। तो एज है अभी आप लोगों की तो बहुत एज है, कर सकते हो। हेलो अरुण, आप भी आगे चलो, जल्दी जल्दी आ जाओ, और सारे आ चुके हैं तो शुरू करते हैं। तो देखिए हमने क्या शुरू किया था कल, खिलजी वंश, खिलजी डायनेस्टी शुरू किया था, राइट। सब लोग थे वहां पर खिलजी डायनेस्टी पढ़ने के लिए। तो खिलजी वंश को एक बार फिर से मैं रिकॉल करा देती हूँ आप लोगों को, ध्यान से सुन लीजिए, रिकॉल कर लीजिए जिनकी पहली क्लास है आज। तो हमने कल, काजल भी आ गए, गुड इवनिंग बेटा। तो जो हमने कल खिलजी वंश पढ़ा था, जिसका आज फर्स्ट डे, इसलिए पूजा मिश्रा I think आज फर्स्ट क्लास ले रही हैं। तो पूजा देखो बेटा, कल हमने खिलजी डायनेस्टी शुरू किया था, जिसमें हमने फाउंडर के बारे में बताया था कि who was the founder of Khilji dynasty, संस्थापक कौन थे, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। उनके बारे में एक्सप्लेन किया था कि he was the founder of slave Khilji dynasty, जो स्लेव वंश के बाद आता है। और इसके अंतिम राजा की हत्या करके जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने एक नए वंश की स्थापना करी थी, जिसको खिलजी वंश कहते हैं। 1290 से 1320 तक इस डायनेस्टी ने दिल्ली सल्तनत पर रूल किया है। नेक्स्ट उसी का भतीजा या उसी का सन इन लॉ Alauddin Khilji गद्दी पर बैठता है, और Alauddin Khilji ने ही अपने ससुर जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की हत्या की थी, उसके बाद उसने गद्दी हथिया ली थी। तो Alauddin Khilji के बारे में भी थोड़ा सा कल एक्सप्लेन किया था मैंने। और इसके अब कंकरेड प्लेस या जीते हुए जो प्रदेश थे, राज्य थे, उसके बारे में पढ़ेंगे। Alauddin Khilji के बारे में बहुत सारी बातें कल हमने कर ली थी, जैसे पद्मावती के बारे में, चित्तौड़ के बारे में, रणथंभौर के बारे में, अलाउद्दीन ने अपने चाचा की हत्या क्यों की इसके बारे में, और उसके बाद मलिक काफूर से इसका रिलेशन, ये सारा कल हम लोग देख चुके थे, ठीक है। राशिद भी आ चुके हैं।
तो सारे I think जो रेगुलर बच्चे हैं वो आ चुके हैं। तो इस तरीके से Alauddin Khilji के बारे में थोड़ा सा चर्चा हो चुका था। उसके बाद शिहाबुद्दीन उमर बनता है राजा, जिसके बारे में आप नहीं भी याद रखोगे तो चलेगा, ज्यादा इंपॉर्टेंट राजा नहीं है, जो कुछ दिन के लिए ही रूल कर पाता है। उसके बाद लास्ट राजा है कुतुबुद्दीन मुबारक शाह, जो 1316 से 1320 तक रूल करता है। He was the last king of Khilji dynasty. उसके बाद इसके बाद आ जाता है हमारा तुगलक वंश या तुगलक डायनेस्टी। तो जस्ट अलाउद्दीन के बाद हम लोग अपना तुगलक डायनेस्टी भी शुरू करने वाले हैं, ठीक है। तो तुगलक डायनेस्टी को कल पढ़ेंगे हम लोग, नहीं कल तो I think Khilji ही रहेगा हमारा, Alauddin Khilji पार्ट 2 कल रहेगा, क्योंकि इतनी जल्दी ये थोड़ा सा बड़ा पार्ट है Alauddin Khilji, इसमें सबसे ज्यादा लेता है टाइम। तो एक दिन खिलजी वंश समझने में लगता है, एक दिन Alauddin Khilji के बारे में और उसके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में टाइम लगता है, एक दिन क्विजेज में, तो थोड़ा सा एक दिन टाइम और लगेगा। कल तो फ्राइडे का टाइम Alauddin Khilji का ही है, ठीक है। तुगलक डायनेस्टी हमारा 1320 से 1414 तक, तो ये हम लोग मंडे से शुरू करेंगे तुगलक वंश। अगर आज हमारा ये खिलजी हो जाता है, इसके सारे अटैक कंप्लीट हो जाते हैं, मलिक काफूर के बारे में पढ़ लेंगे, उसके कंकरेड, डेक्कन कंकरेड के बारे में पढ़ लेंगे, तो हम लोग परसों कल क्विजेस करेंगे, उसके बाद मंडे से तुगलक डायनेस्टी शुरू करेंगे, ठीक है। तो यही कल हमने कल इतना ही पढ़ा था, आज शुरू करते हैं। ये खिलजी डायनेस्टी बता दिया था, समरी बता दिया था खिलजी वंश का। उसके बाद जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बारे में बता दिया था। मैम गेंगिस खान के बारे में, ओहो निकिता, हाँ गेंगिस खान के बारे में ही पढ़ाना था, बट मैंने पीपीटी नहीं बनाई। हाँ तो कल गेंगिस खान पढ़ लेंगे, ठीक है। कल गेंगिस खान और इसके कुछ और अटैक्स रह जाएंगे, वो हम लोग पढ़ लेंगे, ठीक है। आज मैं पीपीटी बनाना उसके बारे में भूल गई। तो कल यही हमने पढ़ा था। देखिए ये रहे आपके Alauddin Khilji, जिन्होंने 1296 कली वाला पढ़ लिया था हमने। 1200 जो नहीं पढ़े थे एक बार वो रिकॉल कर ले। 1296 से 1316 में इसने रूल किया अपने चाचा की हत्या करके। इसका वास्तविक नाम था अली गुरसास, और इसने अपने सुल्तान की हत्या करके गद्दी प्राप्त की थी जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की। उसके बाद राजा रामचंद्र जो देवगिरी पर अटैक किया था और राजा रामचंद्र को पराजित किया इसने, ये सब कल बता दिया था। उसके बाद मंगोल आक्रमण भी समझाया था कि सबसे ज्यादा अधिक मंगोल आक्रमण इसी के शासनकाल में हुआ और इसने बहुत बुरी तरीके से क्रश्ड कर दिया था पूरे मंगोल आक्रमण को, और कई वर्षों तक मंगोल फिर दिल्ली की तरफ रुख नहीं किए, भारत की तरफ रुख नहीं किए। अब कौन बताएगा जैसलमेर? अच्छा सबसे पहले एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगी, कुछ वेट वाली थी मैम चंगेज बारे में बताने वाली थे। हाँ जी बिल्कुल बताने वाले थे, बताएंगे कल गेंगिस खान के बारे में पूरी स्टोरी बताएंगे। कौन मुझे बताएगा कि मलिक काफूर का नाम, एक नाम जो क्वेश्चन आता है बहुत पेपर में, चलिए वो तो रहने दीजिए अभी, वो मैं बताई भी नहीं तो कैसे पूछूं आपसे।
ये बताइए मलिक काफूर को, Alauddin Khilji को मलिक काफूर कैसे मिला था? कौन बताएगा कि जो मलिक काफूर जो चीफ इन कमांडर था इसका, मलिक काफूर जो किन्नर हिजड़ा भी था, एक किन्नर उसको बोलते हैं, और कहा जाता है कि इनका रिलेशन भी था Alauddin Khilji से तो के साथ। तो मलिक काफूर को Alauddin Khilji जो चीफ इन कमांडर था उसके साथ मलिक काफूर को कहाँ से जीत कर लाया था, या कहाँ से इसको मलिक काफूर को Alauddin Khilji को कहाँ पर मिला था, ये किसी को पता है तो बताएं। चलिए मलिक काफूर के बारे में तब तक सोचिए, पढ़िए। और सबसे इसकी जो Alauddin Khilji की विक्ट्री है जो आप लोग भी जानते हो, वह है रणथंभौर की विक्ट्री और चित्तौड़ की विक्ट्री। कहा जाता था जो चित्तौड़ का किला था उसको भेदना बड़ा मुश्किल था, लेकिन इसकी जो सबसे बड़ी विजय थी वो लाल चित्तौड़ का किला जीतना और रणथंभौर का किला जीतना सबसे बड़ी इसकी जीत थी। और इस जीत के बाद इसने अपने आप को सिकंदर सानी की उपाधि दी थी और अपने आप को विश्व विजेता समझने लगा था कि अब इसके आगे, क्योंकि मंगोल आक्रमण भी रोकने में सफल रहा, तो ये अपने आप को बहुत ही ज्यादा सक्सेसफुल मानने लगा था कि मैं राणा रतन सिंह, याद है ना राणा रतन सिंह, पद्मावती मूवी सबने देखा होगा, जितने लोग देख रहे हो I know सबने पद्मावती मूवी देख रखी है। तो पद्मावती मूवी में कुछ स्टोरी से कनेक्ट करूंगी, वो स्टोरी सही है। और ये भी कोई बताए कि पद्मावती की रचना किसने की है? ग्वालियर, ओके, देवगिरी पर आक्रमण करके नहीं, देवगिरी पर आक्रमण करके नहीं, हाँ जी यही हजार दिनारी में पूछने वाली थी कि ग्वालियर पर जब आक्रमण हुआ था तभी तो हजार दिनारी नाम था किसका? मलिक काफूर का। हजार दिनारी इसलिए कहा जाता क्योंकि इसको जो Alauddin Khilji 1000 दिनार में खरीद कर लाया था, इसीलिए मलिक काफूर को हजार दिनारी बोलते हैं। और उस मूवी में क्या दिखाया था पद्मावती को कि तोहफे में मलिक काफूर घूंघट में खड़ा है और वो बोलता है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी अलाउद्दीन से खुश होकर कि मैं इस खुशी में कि तुमने देवगिरी को जीत लिया, इस खुशी में तुम्हारे लिए एक तोहफा लाया हूँ, और एक ऐसा तोहफा है जिसको तुम जो ऑर्डर दोगे वो बिना कुछ पूछे आप तुम्हारे ऑर्डर को मानने के लिए तैयार रहेगा। ऐसा उसमें दिखाया है ना, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग स्टोरी बनाने के लिए बना दिया गया। तो मलिक काफूर को टेस्ट करने के लिए मूवी में दिखाया गया कि Alauddin Khilji मतलब रणवीर सिंह कहता है कि तुम सुल्तान की हत्या कर दो, और सुल्तान हंसने लगता है कि क्या बात कर रहे हो, तो उसने मार दिया, और वो हंसने लगता है कि क्या बात है, मैंने जो कहा उसने सच में उस आज्ञा का पालन किया। ऐसा बिल्कुल नहीं था, ये स्टोरी इंटरेस्टिंग बनाने के लिए सिर्फ बना दिया। He was found by Alauddin Khilji general Nusrat Khan in Gujarat expedition and ma'am notification नहीं मिलती, सर्च करना पड़ता है। अभी भी नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है, ओहो।
हाँ, मलिक मोहम्मद जायसी, राशिद ने भी बिल्कुल सही बताया है। राशिद का जो भी है पॉइंट उस पर हम आने वाले हैं कि 1000 दिनारी भी उसका खरीद कर लाया था, इसलिए उसको 1000 दिनार में खरीदा, इसलिए 1000 दिनारी इसको बोलते भी हैं। तो मलिक मोहम्मद जायसी की बुक है। एक्चुअली कहा जाता है कि कुछ मलिक मोहम्मद जायसी ने बढ़ा चढ़ा के भी लिखा हुआ है। तो जब ये मूवी रिलीज हो रही थी इसका नाम था पद्मावती, लेकिन इस मूवी का नाम पद्मावत क्यों रखा गया? क्योंकि जो राजस्थान के राजपूत थे उन्होंने बवाल कर दिया था कि एक सती सावित्री जिसने अपने पति के जान के बाद जौहर कर लिया, उसके बारे में कुछ गलत दिखाया जा रहा है, और थोड़ा सा अलाउद्दीन का रोमांटिक सीन उन दिखाया गया था, तो सीन को काटा भी गया था उसमें। तो इस चीज के लिए वहां पर विद्रोह हो रहा था, लोगों ने कहा था उस सीन को काटा जाए और इस मूवी का नाम बदला जाए। तो बहुत कुछ इसमें इंटरेस्टिंग स्टोरी बना देते हैं। बट एक स्टोरी बहुत सही थी कि पद्मावती बहुत खूबसूरत थी और वो सिलोन की राजकुमारी थी, मतलब श्रीलंका की राजकुमारी थी। और एक तोते के थ्रू जो राणा रतन सिंह थे वो इनके बारे में सुने थे एक तोते के मुंह से कि उस कितनी सुंदर है, उसी की खोज में वो श्रीलंका पहुंच गए थे और वहां पर 12 साल रहे श्रीलंका में राणा रतन सिंह, उसके साथ 12 साल रहे। उसके बाद उनको चित्तौड़ लेके आए। तो उनकी सुंदरता का जो गाथा थी, जब Alauddin Khilji को पता चला राघव से, राघव दास याद है ना, जो पंडित जी थे जिनका अपमान किया गया, उसके बाद उसका बदला लेने के लिए बोला था उन्होंने, मैं तुम्हारे साम्राज्य का विनाश करवा दूंगा। तो पंडितों से पंगा मत लिया करो, है ना। आज भी पंडित लोग हम लोग डराते हैं। सच में नोटिफिकेशन नहीं मिलता बेटा, इसके लिए मैंने कई बार कंप्लेंट कर दिया है। वो कहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करें फिर नोटिफिकेशन मिलेगा, और देखिए तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। तो राघव दास ने उनको जब कहा कि मैं इस बात को जाके, ये थोड़ी सी स्टोरी सच्चाई है कि राघव दास ने फिर Alauddin Khilji से बोला कि आपके पास वो नहीं है जो राणा रतन सिंह के पास है, और उन्होंने अपनी ही उसमें बात कहा, बातों बातों में राजकुमारी रानी पद्मावती की स्टोरी बताई उन्हें कि कितनी सुंदर है। उसके बाद Alauddin Khilji को सुंदरता से प्यार ही था, याद है आपको, देवगिरी पर ही उसने राजकुमारी के लिए अटैक ही किया था। उसके बाद जो है उस पर अटैक तो किया और जीत भी जाता है। कहा जाता है जैसे गाजर और मूली काटे जाते हैं, नहीं गांव में कहावत नहीं होता कि तुम्हें ऐसे काट के फेंकेंगे जैसे गाजर और मूली काट के फेंका जाता है, ऐसे ही काट काट के वहां पर इंसानों को फेंका गया था जब इसने चित्तौड़ पर आक्रमण किया था। पूरी सेना मारी गई थी, बहुत सारे लोग मारे गए, और उसमें इसको लगा कि जब मार देंगे तो पद्मावती हमारी हो जाएगी, लेकिन बहुत सारी औरतों ने, एक नहीं, उसमें जितनी उसमें उस महल में औरतें थी सबने जौहर कर लिया। और ये बहुत ही दर्दनाक घटना है, और आज भी उस महल को जो देखने जाते हैं रात में वो डरते हैं।
आप लोगों ने भी शायद देखा होगा भीमगढ़ कौन सा किला है जो अभी भी भूतिया किला है, तो वहां पर जो है बोलते हैं कि आज भी उनके पायल की छनकार आती है। But I don't believe on these types of stories, but मैं कभी देखना चाहूंगी, उसके बाद इसकी आपको श्योरिटी दूंगी। बट मुझे नहीं लगता these are reality, but हो भी सकता है, क्योंकि अगर ईश्वर है तो शैतान भी है, और तो शैतान तो नहीं कहेंगे, कुछ भटकती आत्मा कहेंगे कि, लेकिन मुझे ट्रस्ट नहीं है इन सब चीजों पे, क्योंकि मैंने आज तक कभी देखा नहीं, ऐसे नेगेटिव वाइब्स कभी फील नहीं किया है, और टच आप भी ना फील करो ना मैंने फील किया है। बट कुछ लोगों का मानना है, वहां पर गवर्नमेंट ने भी कहा है कि 5 बजे के बाद नहीं जाना है, अलाउड नहीं है 5 बजे के बाद जाना। अच्छा, आप पहले वाले चैनल पर आ गया है क्लास? एक मिनट मुझे चेक करने दो। हाँ, आप तो पहले वाले पे आ रहा है, तो एक बार आप लोग ना उसको क्या करो, सब्सक्राइब कर लो, उसके बाद नोटिफिकेशन मिलेगा। और जिन्होंने उसका let's crack NTA UGC net का आप लोग डाउनलोड कर लो, वो उसमें लिंक ज्वाइन कर लो, वहां पर मैं रोज की क्लासेस का आप लोग अपडेट दे दिया करूंगी, ठीक है। Good evening Tamanna। चलिए तो अब आ जाते हैं, ये तो हुई स्टोरी किसकी, जो पद्मावती पद्मावती हम लोग सुनते आते हैं बड़े इंटरेस्टिंग में, और मलिक काफूर। तो Alauddin Khilji का जहां नाम आता है वहां मलिक काफूर और पद्मावती का नाम जरूर आता है। तो जैसलमेर की स्टोरी आप लोग बहुत लोग कम जानते हो, और बहुत सारे हिस्टोरियंस हैं जो इनका कंटेम्प्रेरी नहीं मानते हैं Alauddin Khilji को। बहुत सारे लोग कहते हैं ये कहावत है सिर्फ, क्योंकि 200 सालों का फर्क आ जाता है, 1400, और कुछ लोग कहते हैं ये 1200, 1100, 1301 की बात है। तो हिस्टोरियंस में इसमें कंफ्यूजन भी है, बहुत सारे हिस्टोरियंस मानते हैं कि स्टोरीज कुछ गलत है। तो हम लोग जो चीजें हैं जो लिख दी गई हैं उसी पे यकीन करते हैं, लेकिन जब कंटेम्परेरी और समकालीन चीजें हमें मिलती है और थोड़ी सी डिफरेंट मिलती है तो सोचने पे मजबूर कर देता है कि कहानी सही है या गलत है। क्योंकि अगर एक ही समय के दो लोग अलग अलग चीजें लिखते हैं, इसका मतलब कुछ ना कुछ उसमें फॉल्ट है। तो बहुत सारे इतिहासकार इस बात को सच भी नहीं मानते हैं कि ऐसी कोई स्टोरी रही होगी। तो चलिए खैर, हमें जो पढ़ाया गया है, जो हमारे एग्जाम में आएगा, हम लोग उसी को लेके चलते हैं। मैम आप भी ट्रिप तो भानगढ़ फोर्ट पे जाएं, वो भी बोलती हैं हॉन्टेड प्लेस है। मैम आप भी ट्रिप पे भानगढ़ फोर्ट पे जाएं, वो भी बोलती हैं हॉन्टेड प्लेस है। कौन बोलता है हॉन्टेड प्लेस है? कौन बोलता है बेटा हॉन्टेड प्लेस है? मैं जाने वाली थी एक बार, लेकिन मेरा ना ट्रिप जाते जाते रुक गया था। मुझे देखना है एक बार भानगढ़ किला। तो हॉन्टेड तो नहीं है, मे बी हॉन्टेड हो, कुछ वॉइस आती हो, लेकिन मैंने आज तक कभी वहां गई नहीं हूँ, कभी उस चीज को फील नहीं किया है, तो I don't believe. ठीक है, जब कभी जाऊंगी और मैं फील कर लूंगी तो मैं आप लोगों से जरूर शेयर करूंगी। तो देखिए, उस समय राजस्थान राजपूतों की धरती कही जाती है। जो रियल राजपूत होते थे वो राजस्थान के ही थे। तो राजपूत मतलब राजस्थान, राज राजस्थान, राजपूत, तो राजपूतों की जो धरती है राजस्थान, उस पर उस समय इतने अटैक होते थे क्योंकि वो वीरता की कहानी लिखी गई है वहां पर, बहुत ही वीरता से लड़ते थे। और ये भी कहा जाता था, और इसी में एक स्टोरी अभी आएगी कि सर कटता है, सर कटे हुए लोग भी लड़े हैं इसमें, जो कि आपको पद्मावती मूवी में याद होगा कि वहां पर सर कटे हुए भी एक दो लोगों को मार के जाते हैं। तो राजपूतों की कहानी सच है कि सर कटा हुआ भी धड़ लड़ता रहता है जब तक वो धरती पर नहीं गिर जाता है। तो this is the real story. लोग बोलते हैं मैम, हाँ जी लोग बोलते हैं that is haunted, मैं भी बोलती हूँ हॉन्टेड है, लेकिन मैं कभी फील नहीं की हूँ, कभी गई नहीं हूँ, इसलिए मैं उसको चीजों को यकीन नहीं करती। तो the Rajputana tell us the story of two invasions of Jaisalmer by Khilji. जो राजपूत लोग हैं, जो राजपूताना है, वो हमें बताते हैं कि इन्वेजन मतलब आक्रमण हुआ था जैसलमेर पर दो बार, टू इन्वेजन मतलब दो आक्रमण जैसलमेर पर खिलजी का हुआ था। एक आक्रमण जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के समय पर, one in 1286 by Jalaluddin Khilji and another is 1290 by Alauddin Khilji. तो ये दोनों टाइम पीरियड है कि जलालुद्दीन, और ये टाइम याद रखना थोड़ा कंफ्यूजिंग है, कंफ्यूज बिल्कुल मत होना कि जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का कल क्या बताया था कि बलबन का वो था, दरबार में था वो, तो उस समय ये टाइम पीरियड आपका किसका है, बलबन का है, 1286। उस समय पर जलालुद्दीन खिलजी ने जैसलमेर पर आक्रमण किया था। तो और ये जो 1290 आप समय देख रहे हो, किसका समय था, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का। तो बलबन के समय पर जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने आक्रमण किया जैसलमेर पर, और जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के समय पर Alauddin Khilji ने आक्रमण किया जैसलमेर पर। तो ये दोनों चीज थोड़ा सा याद रखना, अगर घुमा के भी एग्जाम में पूछ ले कि जैसलमेर पर जलालुद्दीन ने कब आक्रमण किया था, तो 1286 में, जबकि ये उसका शासनकाल नहीं था। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी 1290 पर गद्दी पर बैठा था, लेकिन फिर भी उसने 1246 में आक्रमण किया है, जो कि बलबन का समय था। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में रखना। गोरा एंड बादल, हाँ जी गोरा एंड बादल, उसमें दिखाया नहीं सर कटा हुआ था फिर भी वो लोग मार रहे थे, Gora and Badal. It is true that contemporary chronicles don't mention any of the above mentioned invasion, but जो उस समय के समकालीन कंटेम्प्रेरी होते हैं, समकालीन जो इतिहासकार थे उन्होंने कहीं भी इस इन्वेजन का मेंशन नहीं किया है। बट एवं मेंशन इन्वेजन, बट तारीख है, जो तारीख है मौसमी थी, जो कि history ऑफ सिंध थी, सिंध का इतिहास था पर्शियन लैंग्वेज में। अगर पूछ ले तारीख है मौसमी, उसके हिंदी में ऐसा लिखा होगा, आप लोग हिंदी वाले, तारीख है मौसमी, इस बुक को जो कि सिंध का इतिहास कहा जाता है, तारीख है मौसमी, जो कि पर्शियन भाषा में लिखी गई है, उसमें ये बात मिलती है, says that the early Turkish invasion of Rajputana came in 1286।
during Balban's time, कि पहले सबसे पहले जो जैसलमेर पर आक्रमण हुआ, जो राजपूताना पे आक्रमण हुआ, वो बलबन के शासनकाल में हुआ था 1286 में, और किया किसने था? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। तो ये यहाँ से क्वेश्चन कंफ्यूजिंग है, आ भी सकता है, क्योंकि आप लोग तो सोचोगे 1286 में वो अटैक कैसे करेगा, क्योंकि उसने वो राजा तो 1290 में बना था। तो यहाँ पर इस चीज को अच्छे से नोट्स बना लेना कि आगे 1286 लिख के टाइम पीरियड बलबन लिख लेना, बलबन के टाइम पीरियड में आक्रमण किया जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने। ऐसे करके अपना खुद नोट्स बनाओगे तो एक बार यहाँ पढ़ो और एक बार अपने हिसाब से अपना नोट्स बनाओ, तब आप लोग अच्छे से उसको समझ भी सकोगे और अच्छे से कर भी सकोगे। तो नोट्स बनाने का तरीका मैं आपको रोज बताती रहती हूँ कैसे बनाना है। तो नोट्स बनाना और उसको बार, क्योंकि अपनी नोट्स जब हम खुद बनाते हैं और उसको रिवाइज करते हैं तो हमें वो जल्दी रिवीजन हो जाता है। तो आप लोगों को भी मैं बार बार ये कहती हूँ कि एक बार यहाँ समझ लो और फिर उसको अपने हिसाब से नोट्स बनाओ। जैसे मैं इस पूरे पेज में सिर्फ 4 लाइन उठाऊंगी, 4 लाइन में अपना नोट्स बना लेती मैं। तो ऐसे ही आप लोग बनाने की कोशिश, और कैसे बनाऊंगी वो भी आपको बताती हूँ मैं कि 4 लाइन में सिर्फ यहाँ से मुझे 4 लाइन दिख रही है, यहाँ से इस पेज से मुझे सिर्फ 4 लाइन में अपना नोट्स बना लेना है। कैसे बनाती, पहला आप लोग पॉइंट देखिए, जो पहला आपका पैराग्राफ है वहां से सिर्फ मैं उठाती 1286, टाइम पीरियड लिखती बलबन, उसके बाद अटैक्ड बाय जलालुद्दीन खिलजी, फिर लिखती 1290 time period of Jalaluddin Firoz Khilji and attacked by Alauddin Khilji, एक लाइन हो गई है। दूसरा फिर मैं लिखती कि जो है the second Turkish invasion took place during Alauddin Khilji in जो कि 1295 एडी में हुआ, ये टाइम लिख के Alauddin Khilji लिख देती बस। The ruler of Jaisalmer at that time of Duda Bhatt, तो he was a great general of even extended his raids to Ajmer. He is said to have carried off horses of Sultan of the Angaskar Lake. This action led to the another Turkish attack on Jaisalmer. तो इसका अजमेर की तरफ रुख करना एक दूसरा अटैक बन जाता है, जैसलमेर पर अटैक करना। तो यहाँ से भी कुछ पॉइंट मुझे उठाने लायक नहीं लग रहा है तो मैं नहीं उठाऊंगी, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे आपको नोट्स बनाना है वो समझना चाहिए। तो the date of Alauddin invasion given by Rajput bardic tales अब incorrect because Alauddin Khilji had extended the throne in 1296। यह कह रहा है कि जो है इनकरेक्ट हो जाता है, जो राजपूत के द्वारा बताई गई कहानी है उस पे इस Alauddin Khilji के आक्रमण को हम लोग गलत मान लेते हैं, क्योंकि इनकरेक्ट मानते हैं, क्योंकि उसका टाइम पीरियड शुरू हुआ था 1296 से 1316 तक। बट जो तारीख मौसमी था, the only Persian source, एक ऐसा पर्शियन सोर्स है जिसने मेंशन किया है टर्किश इन्वेजन को जैसलमेर पर, तो 1299 में। तो 1299 किसका समय काल है? Alauddin Khilji का। तो सिर्फ एक पर्शियन बुक है टर्किश ए मौसमी, जो कि सिंध का इतिहास है, उसमें जैसलमेर पर अटैक करने का इतिहास, जो इन्वेजन था, आक्रमण था, उसमें 1299 में दिया है। तो कंफ्यूजिंग है, राजपूताना कुछ एक्सेप्ट करते हैं और जो पर्शियन लोग थे, ये जो पर्शियन राइटर्स थे वो कुछ लिखते थे, ठीक है।
तारीख है मौसमी, इस नाम को याद रखना बस। The order was given by Sultan Alauddin Khilji that Ulugh Khan is nominated for the conquest of Gujarat and with half of the army he should march the Gujarat through the Jaisalmer. तो गुजरात की तरफ की तरफ जैसलमेर की ओर से गुजरात की तरफ बढ़ा। As Ulugh Khan arrived at Jaisalmer with a large army, he occupied the fort and killed a large number of infidels. तो जैसलमेर पर आक्रमण करा एक ह्यूज आर्मी लेके, उलूग खान ने ऑक्यूपाइड कर लिया वहां का किला और उसमें हजारों लोग मारे गए। जैसे कत्ले आम मचा देते थे लोग, जहां भी आक्रमण करते थे वहां पर। तारीख मौसमी का राइटर कौन था? तारीख मौसमी का राइटर अभी शायद अननोन राइटर है और मैंने सर्च भी किया तो मुझे मिला नहीं तारीख मौसमी के राइटर, शायद अननोन राइटर है, जैसे चचनामा के अननोन राइटर थे वैसे ही। तो एज अभी मैं सर्च कर ही रही थी इसके बारे में, तारीख मौसमी के बारे में, लेकिन मुझे भी नहीं मिला। एक बार आप लोग भी कर लेना। एज उलूग खान अराइव्ड, तो ये क्या हुआ कि इसमें leaving 200 horseman in the fort of Jaisalmer, जो फोर्ट था उसमें 2000 हॉर्समैन को भेज दिया, छोड़ दिया वहीं पर। And he linked up with the rest of the army and started for Gujarat. तो उसने जैसलमेर का फोर्ट जीत कर उलूग खान ने वहां पर 200 लोगों को छोड़ा, हॉर्समैन को, उसकी देखभाल करने के लिए जैसलमेर की फोर्ट को, और बाकी आर्मी लेकर वो गुजरात की तरफ बढ़ गया। नेक्स्ट है Rana of Chittor, the interesting story between Rana Ratan Singh, Padmavati and Alauddin Khilji. यही स्टोरी होती है जिसको पढ़ने के लिए बच्चे अक्सर मुझे मैसेज करते हैं, मैम प्लीज Alauddin Khilji पढ़ाइए। तो उनसे पूछो Alauddin Khilji में क्यों इंटरेस्ट है, तो मैम पद्मावती की स्टोरी के लिए। तो बहुत सारे बच्चे इसी के लिए पूछते रहते हैं, ठीक है। तो राणा रतन सिंह, जो राणा ऑफ चित्तौड़, जिनका पूरा नाम है राणा रतन सिंह, और आपको पता है इसका रोल किसने किया था? शाहिद कपूर ने। तो शाहिद कपूर पूरी तरीके से रणवीर सिंह के सामने दब गए कि कोई राणा रतन सिंह इतने इंपॉर्टेंट रोल को Alauddin Khilji के रोल ने दबा दिया, क्योंकि Alauddin Khilji किसको बना दिया? रणवीर सिंह को, और उनकी धर्म पत्नी उनके अगेंस्ट पद्मावती के रूप में। तो लोग वहां उस मूवी में भी उन्हें एज अ रियल कपल देख रहे थे, रणवीर सिंह और पद्मावती को, और लोग चाह रहे थे कि वहां भले ही, क्योंकि उनको पता था ये इतिहास है, लेकिन लोग चाहते थे Alauddin Khilji को पद्मावती मिल जाए, क्योंकि उनकी रियल स्टोरी क्या है कि वो रणवीर सिंह की है दीपिका पादुकोण। तो शाहिद कपूर का जो वहां पर बेचारे का रोल था वो पूरा दब गया और ज्यादा ज्यादा उजागर हुआ और ज्यादा फेमस हुआ, सारे वो रणवीर सिंह खा गया उसकी पूरी कैप, उस मूवी का जो श्रेय जाता है वो पूरा रणवीर सिंह मतलब Alauddin Khilji को चला गया। तो मीर मोहम्मद मौसम, अच्छा एक बार लेकिन एक बार सर्च कर लेना मीर मोहम्मद मौसम, अगर राशिद बता रहे हैं फिर भी एक बार मैं भी सर्च कर लूंगी। मैंने 2-4 बुक्स में ढूंढा, मुझे नहीं मिला, और गूगल करने का टाइम मैं सोच रही थी जब क्लास लूंगी उसके पहले एक बार गूगल कर लूंगी, लेकिन मैंने गूगल नहीं किया, मैं भूल गई। तो अगर एक बार है तो मीर मोहम्मद मौसमी एक बार मैं देख लूंगी ये भी, अगर ये सही है तो आप लोग भी एक बार सर्च कर लेना, ठीक है। तो राणा ऑफ चित्तौड़ कौन थे? राणा रतन सिंह। और आप मूवी से आप लोग खुद को कनेक्ट कर सकते हो। In an inscription dated 1301, 1301, found at Chittor, the name of the ruler given as Rana Samar Singh, जो कि son of the Rana Ratan Singh, seems to have ascended the throne sometimes after 1301. He was one of the most powerful ruler of Chittor and he fightful Johar being performed. The Rajput soldiers came out to fight the Allied army desperately. Chittor finally capitulated after a hard battle of 26 August 1333 को। 1303 में 26 अगस्त 1303 को बहुत एक भयानक युद्ध हुआ जिसमें Alauddin Khilji ordered general massacre, जो कि Alauddin Khilji ने अपने जनरल को ऑर्डर किया एक कत्ले आम करने के लिए। And Amir Khusro was written that more than 30,000 infidels were cut down like a grass. और अमीर खुसरो ने लिखा है, जिसने सितार तबला इसके आविष्कारक थे ना अमीर खुसरो, पता है ना, सितार तबला और जो आपके एक कौन सी हिंदी खड़ी भाषा, इस सब के जो है आविष्कारक हैं आपके अमीर खुसरो। तो अमीर खुसरो ने लिखा है कि इस युद्ध में 30,000 लोगों को ऐसे काट दिया गया जैसे घास को काट दिया जाता है, और इतनी सारे लोग विधवा हो गई, इतने सारे लोग जौहर कर ली because उनके हस्बैंड रणभूमि में मारे गए थे। And Chittor was renamed Khizrabad, क्योंकि इसका नाम इन्होंने चित्तौड़ को खिजराबाद रख दिया था after the name of Khizr Khan. Khizr Khan के नाम पर इसका नाम खिजराबाद रख दिया गया। Who was made the governor of citadel, जो दुर्ग का गवर्नर भी बना दिया गया। तो अगर पूछे Alauddin Khilji के समय पर चित्तौड़ का नाम बदलकर क्या रखा गया था, तो खिजराबाद किसके नाम पर? खिज्र खान के नाम पर, जो उस दुर्ग का बाद में गवर्नर भी बन जाता है। देर जबकि ये कहा जाता था चित्तौड़ का किला भेदना बड़ा मुश्किल था, लेकिन फिर भी ये लोग भेद लेते थे। तो there is some disagreement in the account of the chronological and modern historians about the ultimate fate of the Raja Ratan Singh. Nancy and Colonel James Tod have written that Rana Ratan Singh died fighting Alauddin Khilji. तो कुछ लोगों में इसमें भी जो क्रॉनिकल्स या उस समकालीन जो थे हिस्टोरियंस या जो बाद में हिस्टोरियंस ने इतिहास लिखा, और जैसे नैन्सी और कॉनलन जेम्स है, इन दोनों के भी इतिहास में तीनों के डिफरेंट डिफरेंट चीजें मिलती हैं, तो आप लोग ज्यादा उस पर ध्यान मत देना। Amir Khusro says in Khazr in ul Futuh and Isami says that Ratan Singh sought refuge and his wife was spared. Life, wife नहीं लाइफ। एक सेकेंड बेटा, थोड़ा सा पानी पी लूं मैं, उसके बाद क्लास फिर शुरू करते हैं। Only few seconds. अच्छा, अमीर खुसरो ने एक बुक भी लिखी थी। अजीत, गुड इवनिंग अजीत बेटा। अमीर खुसरो की बुक का नाम कौन बताएगा? जल्दी बताइए। अमीर खुसरो की पुस्तक का नाम कौन बताएगा? अमीर खुसरो की पुस्तक का नाम कौन बताएगा? Early life of Rani Padmavati. तो रानी पद्मावती कौन थी? The legend of Padmavati is narrated the famous series Bharat Ek Khoj. Bharat Ek Khoj discovery of India में इनको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया। The legend of Padmavati is narrated in the famous series Bharat Ek Khoj में। मलिक मोहम्मद जायसी, इन्होंने ये लिखी है। Malik Mohammad Jaisi has written that Rani Padmavati was the native of Ceylon. Ceylon, वहां सिलोन की पैदाइश थी इनकी, नेटिव थी वहां की, मतलब पैदाइशी थी। सिलोन मतलब श्रीलंका। And Rana Ratan Singh having heard about her beauty from a parrot, एक तोते से उसकी सुंदरता के बारे में राणा रतन सिंह सुनते हैं। And went as far as Ceylon to marry Rani Padmavati, और वो रानी पद्मावती से शादी करने के लिए सिलोन चले गए। जबकि पद्मावती मूवी में दिखाया है इनकी पहली पत्नी एक सिलोन की बनी हुई माला के लिए जिद करती हैं, जो कि इन्होंने किसी को दान में दे दिया था, और उसी मोती की खोज में ये, क्योंकि सिलोन की जो श्रीलंका की मोती थी बहुत फेमस थी, उसी की खोज में वहां गए थे और इनको वहां पर रानी पद्मावती मिल जाती हैं। That was different story. तो यहाँ पर एक पैरेट से सुनते हैं और ये चले जाते हैं उस समय सिलोन उनसे शादी करने। As he was deeply in love with Rani Padmavati, वहां जाते हैं और इनको, नहीं भाई अमीर खुसरो, वो तो मलिक मोहम्मद जैसी थे ना जिन्होंने पद्मावती लिखी है। मैं पूछ रही हूँ अमीर खुसरो की पुस्तक का नाम क्या था? अमीर खुसरो, राशिद बताएं जरा, तमन्ना, राशिद, सुप्रिया, सब लोग बताएं। And Rana Ratan Singh was deeply love with in Rani Padmavati. Rani Padmavati से उनको इतना ज्यादा प्रेम हो गया कि वहां पर वो 12 साल तक स्टे किए, वहां पर सिलोन में ही रह गए 12 साल। At last Rana Ratan Singh succeeded in taking her to Chittor, और राणा रतन सिंह उसके बाद गद्दी प्राप्त करते हैं चित्तौड़ के, उसको वापस ले आते हैं चित्तौड़ अपनी बेगम को, अपनी पत्नी को।
Mendicant named Raghav, आपको पता है राघव दास, इन्होंने ही जब उनको देखा तो उनसे पूछते हैं कुछ क्वेश्चन, वो सही है बात उसमें सही दिखाई कि वो रानी पद्मावती के बारे में उनसे वो खफा हो जाते हैं तो उनको बोलते हैं कि मैं इस साम्राज्य का विनाश कर दूंगी, और उनकी सुंदरता के बारे में जाके राघव दास बता देते हैं Alauddin Khilji की। 5 बुक थी मैम। ओके अजीत, एक तो बता दिया अजीत ने, और कोई नहीं बता रहे हो, सारे एक दो बुक का नाम तो पता होना चाहिए। Ma'am Amir Khusro wrote many books, for example Quran Sadin, Mithaqul Futuh, Diwan Rani, Tughlaqnama. तो इसमें दो बुक बहुत फेमस है, एक तो जो ये तुगलक नामा है वो बहुत ज्यादा पूछता है, और दूसरा था इसमें जो इन्होंने कई बुक्स का नाम बताया है, इसमें एक ही है कि जो मिथात उल फुतूह था वो ज्यादा पूछता है। तो 2-3 बुक का नाम इनका जरूर याद रखना। और इन्होंने किस किस चीज का आविष्कार किया है वो भी पूछता है कि अमीर खुसरो ने सितार, तबला, खड़ी बोली और 3-4 चीजें और थी जो मुझे भी नहीं याद आ रही, कल बता दूंगी। तो इन सब का आविष्कार भी इन्होंने ही किया था। तो Raghav Das, Raghav carried the tale of her extraordinary beauty, जो बहुत ही ज्यादा सुंदर थी, उसको सुल्तान Alauddin Khilji से एक्सप्लेन कर देता है जाके। Alauddin sworn by the description of Rani Padmavati sent a message to Rana Ratan Singh. जब उसकी सुंदरता के बारे में सुनता है तो उसने राणा रतन सिंह को मैसेज किया, संदेश भेजा कि पद्मावती को दिल्ली भेजा जाए, रानी पद्मावती को दिल्ली भेजा जाए। और आपको अगर राजपूतों के ब्लड के बारे में पता होगा तो अपनी पत्नी, अपनी बेटी, उनके सम्मान की रक्षा के लिए वो लोग किसी का भी सर काट देते हैं। तो इस बात से राणा रतन सिंह बहुत ही ज्यादा गुस्से में आए और उसके जो है डिमांड को उन्होंने ठुकरा दिया, और उसके बाद इसने राणा चित्तौड़ पर आक्रमण कर दिया इसी के लिए, क्योंकि रानी पद्मावती को उसने दिल्ली नहीं, कौन ही भेजेगा, कोई भी राजपूत सर कटवाना पसंद करेगा लेकिन अपनी बीवी को किसी के पास भेजना नहीं पसंद करेगा। और उस पद्मावती ने भी उसी के हिसाब से चली और अपने पति के मरते ही उन्होंने जौहर कर लिया। उन्होंने कहा इससे पहले Alauddin Khilji मुझ तक पहुंचे, सब लोग अपने आप को उन्होंने आग के हवाले कर दिया। तो जौहर था वो, जौहर और सती में डिफरेंस होता है, ठीक है। तो इस तरीके से पद्मावती की स्टोरी खत्म होती है। और 28 जनवरी 1303 को Alauddin Khilji march the large army and conquered Mewar को जीत लिया। Amir Khusro also accompanied the Sultan Alauddin Khilji an expedition. The Sultan pitched his camp between the rivers Godavari and Bridge, while the allied troops encircled the whole town of Chittor. The Sultan set his the tent off, जैसे दिखाया था उसमें टेंट महीनों सेट करके बैठा रहा था कि जब तक इनके राशन पानी खत्म हो जाएगा तब हम इस पे अटैक करेंगे। उसके बाद से, और वो पराजित भी हुआ, कई महीनों का उसका जो इंतजार था वो सक्सेसफुल रहा। और जैसे मूवी में दिखाया था चीटिंग हुई थी, ये हुआ था, ऐसा कुछ नहीं था।
1303 में Rana Ratan Singh son of Rana Samar Singh was the ruler of Mewar. इनसे पहले राणा समर सिंह थे। And he had succeeded his father. 1301 में राणा रतन सिंह गद्दी पर बैठे थे। And the Mewar army under their brave leader Ratan Singh resisted the enemy of 8 month but then gave way. 8 month तक उन्होंने दुश्मन को रोक रखा था, लेकिन 8 महीने तक अगर राशन पानी खत्म हो जाएंगे तो कैसे करोगे, तो एक दिन तो हार मानना ही था। और बाद में Alauddin Khilji ने इनको परास्त कर दिया और कुछ हाथ में लगा नहीं, भले ही धन दौलत चित्तौड़ का जीत लिए हों, लेकिन इनकी पत्नियों ने जौहर कर लिया था और उसके बाद जिसके लिए आक्रमण किया था उसमें पूरी तरीके से ये फेल हो गए, तो उसने अपनी बुरी हार समझा उसको। मैम सल्तनत एम्पायर में डिफरेंस क्या है? एम्पायर भी साम्राज्य होता है, सल्तनत भी साम्राज्य होता है, कोई डिफरेंस नहीं होता, एक वर्ड का खेल होता है बस। जैसे मुस्लिम लोग थे, उन्होंने अपने आप को सल्तनत नाम देना शुरू कर दिया क्योंकि अपने आप को सुल्तान कहते थे तो सल्तनत हो गया। साम्राज्य एम्पायर होता है, साम्राज्य जैसे एंशिएंट में साम्राज्य बोलते थे हम लोग, जो एम्पायर होता था, किंगडम होता है, किंगडम, एम्पायर, सल्तनत, सब एक ही चीजें हैं, ठीक है। अब एक देखते हैं रणथंबोर और चित्तौड़। चित्तौड़ देख ही चुके हैं, रणथंबोर को समझ लो। अच्छा, एक स्टोरी और है जो कि गुजरात अभियान में, पहले वो बता देती हूँ आप लोग, यहाँ पर मैंने लिखा नहीं है वो। गुजरात की रानी कमला देवी थी जो बहुत खूबसूरत थी, उनके पीछे भी, इसकी सुंदरता के पीछे उसने अटैक किया था वहां पर। कर्णदेव की पत्नी थी वो, गुजरात के राजा कर्णदेव की पत्नी थी। कमला देवी बहुत खूबसूरत थी, इसलिए उसने गुजरात पर अटैक किया था और कमला देवी को उठा लाया था और कमला देवी से भी शादी की थी उसने। तो वो एक स्टोरी और है जो कि यहाँ पर मैंने नहीं लिखा है। रणथंबोर की विजय, Alauddin Khilji led a siege of the fort of Ranthambore after its king Raja Hammir Dev. तो जो रणथंबोर के राजा थे वो हम्मीर थे, Raja Hammir Dev had given shelter to Muhammad Shah. ये पूछा गया क्वेश्चन है कि जो रणथंबोर था उस पर आक्रमण करने का मेन रीजन क्या था। तो रणथंबोर में जो मोहम्मद शाह था उसको शेल्टर, मतलब इसकी हिंदी क्या होती है, किसी को अपना शरण देना, किसी को शरण में रखना। तो राजा हम्मीर देव ने मोहम्मद शाह जो कि इसका दुश्मन था Alauddin Khilji का, उसको अपने दरबार में शरण दे रखी थी। तो उसकी वजह से Alauddin Khilji ने राजा हम्मीर देव पर 1299 में आक्रमण किया। आफ्टर इनिशियल फेलियर Alauddin ने जब आक्रमण किया तो कैप्चर कर लिया फोर्ट को and Rajput traitor Ranalmal Hammir Dev along with the Muhammad Shah was killed. Raja Hammir Dev और मोहम्मद शाह दोनों की हत्या कर देता है because उसने मोहम्मद शाह को शेल्टर दिया था, उसको शरण दिया था, इसलिए उसने उसमें आक्रमण किया और उन दोनों की हत्या कर दी। चित्तौड़ का बता ही चुके हैं, तो इसका एक बार पढ़ लेना।
विक्ट्रीज ऑफ डेक्कन, डेक्कन की विक्ट्री के बारे में सबसे ज्यादा Alauddin Khilji फेमस है, क्योंकि इसने अपने जो वो था chief in commander Malik Kafur, उसके ऊपर सौंप रखा था डेक्कन को जीतने का भार, और मलिक काफूर ने बहुत सारी चीजें बहुत सारे वहां के राज्य जीत भी लिए थे। तो after winning two important forts Chittor और रणथंभौर, जैसे इसने चित्तौड़ और रणथंभौर को जीत लिया अलाउद्दीन ने, Alauddin desired the conquest of Deccan, पूरे दक्षिण को जीतने का डिजायर इसके अंदर, डिजायर मतलब होता है, इसकी हिंदी कैसे होती है, मतलब इच्छा, बहुत ज्यादा इच्छा, डिजायर पैदा हो गया कि पूरे डेक्कन को जीत ले। He sent a huge army under Malik Kafur, तो मलिक काफूर के अंडर में इसने बहुत बड़ी आर्मी पूरे दक्षिण भारत को जीतने के लिए भेजा 1303 में। To recover Devagiri whose king had refused to pay tribute to Delhi empire. Devagiri के जो एम्पायर, जो राजा था, उसने रिफ्यूज कर दिया था कि मैं कोई भी ट्रिब्यूट देने को तैयार नहीं हूँ, कोई भी राशि मतलब कोई भी पैसा कुछ भी देने को तैयार नहीं हूँ, क्योंकि देवगिरी इनके अंडर में आ चुका था, इन्होंने आक्रमण करके उसको पराजित किया था, तो इसने मना कर दिया। तो दोबारा फिर इसने उसके मलिक काफूर को भेजा अटैक करने के लिए देवगिरी पर। And the army of Devagiri was defeated and the king was taken as prisoner. तो देवगिरी का आर्मी परास्त होती है और प्रिजनर के रूप में वहां के राजा को ये उठा लाते हैं। Malik Kafur went further in the south region and invaded Warangal region. Warangal को भी, जो वारंगल के काकती, आप लोग नाम सुने होंगे, वारंगल के काकती, वही वारंगल की बात हो रही साउथ के, तो वारंगल को भी इसने जीत लिया। He also campaign against Veer Ballal तृतीय, जो कि होयसल किंग थे, वीर भल्लाल तृतीय, उनको भी जीत लिया। Malik Kafur return to Alauddin Khilji with a great booty. जब ये Alauddin Khilji के पास साउथ से वापस आता है मलिक काफूर, तो बहुत सारे धनराशि के साथ, बहुत सारे लूटे हुए माल के साथ। हाँ जी बिल्कुल, no difference about empire and सल्तनत, जैसे किंगडम, एम्पायर, सल्तनत, ये सारे एक ही हैं, एक विलोम समझ लो एक दूसरे के। तो चलिए मलिक काफूर रह जाते हैं भाई, मैं सोचती हूँ करा लूंगी करा लूंगी, आज थोड़ा सा हो जाएगा हो जाएगा, लेकिन 45 मिनट्स के बाद गला भी जवाब दे जाता है, इंटरेस्ट भी जवाब दे जाता है। तो मलिक काफूर के बारे में बहुत सारे लोग स्टोरी जानते ही हो, मलिक काफूर का बताना है, कल मैं बता दूंगी। दो पर्सनालिटी कल हम लोग पढ़ेंगे, एक मलिक काफूर और एक चंगेज खान। तो आज मैं क्लास को यहीं विराम देना चाहूंगी, क्योंकि मतलब अब नहीं पढ़ाया जा रहा है।
ठीक है, अब बहुत हो चुका। चलिए मलिक काफूर आप लोग थोड़ा सा देख लो। मलिक काफूर था जो also known as Tajul Din Iz al Dawla, ये नाम याद रखना क्योंकि एक बार मैंने कहीं क्वेश्चन में देख लिया था तो मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि ताज अल दीन इज अल दवाला कौन है भाई, बिल्कुल ही नहीं पता था कि मलिक काफूर को भी बोला जाता है। Was a prominent slave general of Delhi Sultanate Alauddin Khilji. Delhi सल्तनत का जो एक स्लेव बोल सकते हो क्योंकि 1000 दिनार में खरीदा गया था ये, 1000 दिनार में, इसीलिए इसे 1000 दिनारी भी कहा जाता है। तो एक स्लेव ही हुआ जिसको ताज, ये नाम याद रखना क्योंकि मेरी तरह आप लोग भी कंफ्यूज ना हो जाए कहीं। He was captured by Alauddin general Nusrat Khan during the 1299 invasion of Gujarat. अभी जैसा कि राशिद ने बताया था कुछ देर पहले कि नुसरत खान द्वारा 1299 में गुजरात अभियान में इसको ले आया था 1000 दिनारी में खरीद के 1300 में। As a commander of Alauddin force, Kafur defeated the Mongol invasion. 1306 में इसने मंगोल इन्वेजन को भी डिफीट किया है, इसको कमांडर इन चीफ बना दिया गया था। एमसीक्यूज करेंगे बेटा कल, एक बार इसको पढ़ लेंगे तो फिर एमसीक्यूज कल ही कर लेंगे क्योंकि हाफ आवर लगेगा चंगेज खान और मलिक काफूर को बताने में। हाफ आवर के लिए हम लोग एमसीक्यूज कर लेंगे, ठीक है। और कल 10:30 पर हम लोग एमसीक्यूज करने वाले हैं किसके, टीचिंग एप्टीट्यूड के, तो पूरा 50 एमसीक्यूज होंगे सिर्फ, ठीक है। तो उसके लिए आप लोग टाइम पे आ जाना। तो इसने क्या किया, बहुत सारे जगहों को जीता और साउथ के साउदर्न पार्ट को, यादव को जीता इसने, यादवास को 1308 में, काकती को 1310 में, होयसल को 1311 में, पांड्यास को 1311 में, ये सारे इसने जीते हुए हैं। From these campaigns he brought back and treasures and many elephants and horses to Delhi Sultanate. इन सब अभियान में मलिक काफूर ने बहुत सारे धन दौलत को लूटा, एलिफेंट्स और हॉर्सेस, क्योंकि एलिफेंट और हॉर्स उस समय युद्ध में बहुत ही एक जरूरी वेपन होता था, समझ लो। जिसके पास बहुत सारे हाथी होते थे, बहुत सारे घोड़े होते थे, समझ लो वो युद्ध को जीत रहा है। तो बहुत सारी चीजें लूट के साउथ, क्योंकि साउथ बहुत रिच था ही, तो वहां से सारा लूटपाट मचा के ये लोग दिल्ली ले आए थे। 1313 से 1315 में Kafur served as Alauddin governor of Devagiri. ये देवगिरी का गवर्नर के रूप में काम किया। 1313 से 1315 के बीच में देवगिरी का गवर्नर था Malik Kafur. When Alauddin fell seriously ill in 1315 में जब वो बहुत बीमार पड़ गया, Kafur was recall to Delhi. जब Alauddin Khilji की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई थी तो काफूर को दिल्ली वापस बुला लिया गया था। Where is he exercise power and नायब की तरह, एक वाइस राय की तरह फिर काम किया। And after Alauddin death he tried to usurp control the appointing Alauddin minor son Shihabuddin Omar. जब उसकी डेथ हो गई तो इसने चाहा कि इसका जो माइनर सन है अलाउद्दीन का, शिहाबुद्दीन उमर, जो मैंने थर्ड रूलर बताया था, वो गद्दी पर बैठे ताकि वो मेरा पपेट बन के रहे, क्योंकि माइनर है, छोटा है, बच्चा है, तो मेरा पपेट बन के रहेगा। As a puppet monarch. Puppet मतलब क्या होता है, जैसे आप जो कहो और आपके पपेट की तरह वो बोलता रहे, वही करता रहे, जो आप बोले वही करे, वही पपेट कहलाता है। तो इसीलिए उसको छोटे बच्चे को चाहता था गद्दी पर बैठे, और बैठा भी। Kafur's regency lasted the about of month before he was assassinated by Alauddin's former bodyguard. जब उसका असैसिनेशन हो गया एक फॉर्मर बॉडीगार्ड द्वारा, Alauddin elder son Mubarak Shah succeeded him. उसके बाद मुबारक शाह गद्दी पर बैठता है, जो उसको इसका बड़ा पुत्र था, और वो 4 साल तक रूल कर पाता है। यहीं पर इसकी स्टोरी खत्म हो जाती है मलिक काफूर की। बाकी मिलिट्री करियर भी बताना था, लेकिन अब हिम्मत नहीं है, तो मिलिट्री करियर हम लोग कल पढ़ लेंगे, ठीक है। मैम आपका ऑल क्लासेस करता हूँ ऑनलाइन, आने तक टाइम हो जाता है, इसलिए ऑफलाइन क्लास करता हूँ। अच्छा, आप ऑफलाइन करते हो बेटा, लाइव ही किया करो, लाइव में ज्यादा मजा आता है, मुझे भी आता है, आपको भी अच्छा लगेगा। मैम history के कौन कौन से पार्ट से क्वेश्चन आते हैं? बेटा देखो, history एक NTA ugc net ऐसा होता है कि जिसमें हम लोग बता ही नहीं पाते कि किस पोर्शन से ज्यादा आता है, लेकिन हाँ क्योंकि NTA ugc net एक ऐसा एग्जाम है जो history को, एंशिएंट को भी इंपॉर्टेंस देता है, मिडुअल को भी देता है, मॉडर्न को भी देता है। बट जैसे मिडुअल में हो गया एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दिल्ली सल्तनत या सोर्सेज ऑफ दिल्ली सल्तनत या मुगल शासन का सोर्सेज, बुक्स के नाम और रूलर्स को मैच करने के लिए उनके क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर्स या मुगल वंश के बारे में ज्यादा पूछ लेता है। कभी कभी मॉडर्न से बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, मॉडर्न से तो कहीं भी नहीं छोड़ता, मॉडर्न के हर पोर्शन से उठाता है। एंशिएंट में दिल्ली, एंशिएंट में इंडस वैली सिविलाइजेशन से अशोका के उससे इंस्क्रिप्शन, अशोका के काल, अशोका के टाइम पीरियड या पूरा आपका गुप्ता डायनेस्टी है उसके, तो कोई छोड़ा नहीं जा सकता कोई भी पोर्शन, क्योंकि हर समय मैंने देखा है हर जगह से क्वेश्चन आते रहते हैं। कभी कभी कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं जो लगता है कि कहाँ से आया हुआ है। तो NTA ugc net को मैं बिल्कुल ये नहीं कहती कि आप लोग ये पोर्शन छोड़ दो, इवन दक्षिण भारत के जो भी इतिहास है उसको भी नहीं छोड़ता, हर एक छोटे मोटे जो भी, जैसे विजयनगर साम्राज्य हुआ, बहमनी साम्राज्य हुआ, कोई भी साम्राज्य नहीं छोड़ता है, तो हर जगह से क्वेश्चन आ ही जाता है, तो किसी भी पोर्शन को हम छोड़ नहीं सकते। कोहिनूर भी साउथ से ही लाया गया था। और Unacademy पर कितने बजे होती है क्लास? Unacademy पर बेटा कल से 3 क्लासेस शुरू होगी हमारी, फ्राइडे सैटरडे संडे को 8 बजे Unacademy का लर्निंग ऐप पर फ्राइडे सैटरडे संडे मैं क्लास लेने वाली हूँ।
हाँ जी, मैं सारे पार्ट्स पढ़ाती हूँ बेटा। तो ये अभी मिडवल ही स्टार्ट किया है हमने, जल्दी ही शुरू किया था, I think 4-5 दिन हुआ शुरू किए। तो फर्स्ट डे हमने मिडवल मतलब पहले पर पूरा सिलेबस डिस्कस किया हुआ है। सिलेबस के बाद पूरे टॉपिक के बारे में कि सिलेबस में इस टॉपिक में ये पढ़ना है। उसके बाद से हमने सोर्सेज ऑफ history जाना कि एंशिएंट history के सोर्सेज क्या हैं, मिडवल के सोर्सेज, मॉडर्न के सोर्सेज, then medieval history के सोर्सेज के बारे में डिटेल में पढ़ा, पुरातात्विक साक्ष्य और साहित्यिक साक्ष्य और विदेशी यात्रियों का विवरण अच्छे से पढ़ा। उसके बाद इन्वेजन ऑफ मुस्लिम्स, जिसमें 3 पढ़ा, कासिम, गजनी, गौरी। उसके बाद गौरी के बाद स्लेव डायनेस्टी शुरू हुआ, गुलाम वंश, गुलाम वंश के बाद खिलजी वंश। इतने टॉपिक हो चुके हैं। मिडवल के बाद हम लोग मॉडर्न करेंगे, मॉडर्न के बाद हम एंशिएंट करेंगे, ठीक है। तो 21 दिसंबर से नया कोर्स लॉन्च हुआ था, बट history का नया मैंने 4 दिन पहले ही शुरू किया, 4-5 दिन पहले। इवनिंग बेटा 8 PM पर Unacademy के लर्निंग ऐप पर 8 PM पर लाइव होंगी मैं कल, परसों और संडे को। और पेपर 1 की भी सारे पार्ट्स पढ़ाती हैं? नहीं बेटा, मैं सिर्फ टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ाती हूँ, ओनली टीचिंग एप्टीट्यूड, क्योंकि वो मेरे को तो रिसर्च एप्टीट्यूड मुझे भी नहीं आता, और मैथ्स रीजनिंग में मैं बहुत बेकार थी, सिर्फ पास होने के लिए पढ़ा था मैंने किसी तरीके से। तो जो मैं नहीं, जिसमें मेरा ही अच्छा नहीं है वो मैं कैसे आप लोगों को पढ़ाऊं। तो मैं सिर्फ टीचिंग एप्टीट्यूड मेरा अच्छा था, उसी में मैं आप लोगों को पढ़ा देती हूँ वो। अजीत कह रहे कौन कौन सा बुक फॉलो करना है। अभी तो बेटा मिडवल के लिए आप लोग एक सतीश चंद्रा ले लो, और एक मॉडर्न के लिए 2 बुक ले लो, चाहे तो एक स्पेक्ट्रम ले लो और एक सतीश चंद्र या एक और 2-4 बुक के नाम है मुझे भी नहीं याद है, वो दे दूँ, कल बता दूंगी, वो पढ़ लेना। लेकिन मॉडर्न अगर पढ़ना चाह रहे स्पेक्ट्रम जरूर ले लेना, वो पढ़ लेना। और मेरे पास 3-4 बुक पड़े हुए हैं, कल आपको दिखा दूंगी मैं, ठीक है, उससे पढ़ लेना। अभी तो फिलहाल अपने नोट्स फॉलो करो, कुछ बुक्स ले लो, वो पढ़ते रहो। मैं कल बुक्स के नाम अच्छे से बताती हूँ। सब 3-4 राइटर्स के बुक है मेरे पास, मैं एक बार उनको अच्छे से खुद पढ़ लेती हूँ, देखती हूँ कौन सा अच्छा है ज़्यादा, तो मैं आपको बताती हूँ फिर कल। चलिए आज यहीं पर क्लास को ख़त्म करते हैं। कल 10:30 पर टीचिंग एप्टीट्यूड में हम लोग क्विजेस करने वाले हैं लास्ट ईयर आए हुए क्वेश्चंस का, तो वहां पर रहिएगा। 4 बजे लाइव होंगे यूट्यूब पर और 8 बजे लाइव होंगे Unacademy पे, ठीक है। तो चलिए तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और अपना ध्यान रखिए आप लोग, घर पे रहिए, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए, फैमिली वालों का भी ध्यान रखिए। ओके।